प्रिवियू देखा आज कुछ वूड़े मैं बताऊंगा कि आप कुछ टाइप की रील वीडियो कैसे बना सकते हो जैसे देखो अभी इस वीडियो पे 7 मिलियन व्यूज है और लाइक को तो आप पुछे मत इसको मैं टू टैप से एडिट करना बताऊंगा एक थोड़ा सा हा दो अब जाए जाए जैसे आप लिखकर सर्च करोगी यहां पर हमारा फॉस्ट वाला पेज मिलेगा ठीक है तो सबसे पहले तो आपको टाइप कर लेना है स्पेरिंग आप सई से देख लो और यहां पर आपको सर्च पर क्लिक करना अभी जैसे आप सर्च करोगा जो देखो यहां पर फॉस्ट वाला लिंक है वो इंपोर्टेंट लिंक है सिंपल से उस पर आपको क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करोगे यहां पर आजाओगे टेंपलेट वाले पेज पर यहां पर जितने भी ट्रेंडिंग टेंपलेट आते रहते हैं सभी अपडेट होते रहता यहा आपको लिखाता है, सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे यूज वाले बटन पे, तो देखो यह अभी वर्क नहीं कर रहा है, क्यों कि यहाँ पर आपने वीडियो यूज नहीं किया है, सिंपल से सूपर वीडियो ओपन करेंगे, इसको हम कनेक्ट करा लेंगे, प्लेश्टोर पर फ्री में मिल जाएगा, उसको connect कराने के बाद से आप page पे आओ, यहाँ पे आप use पे click करो, और उसके बाद आप cap cut में आओगे, यहाँ पे आप देख सेकते हो कि यह वीडियो का preview दिखा रहा है, simple से use पे click करो, यहाँ पे आपको photo select कर लेना है, जो भी photo आप select करो, वो उसकी वीडियो बना कर देदेगा, देखो यहाँ पे video ready है, simple से क्या करना, अब यहाँ पे आपको export कर लेना है, अब यह अपनी जो वीडियो एक्सपोर्ट के उसमें आपका खुद का sound effect नहीं होगा, तो उसके लिए क्या करना है, आपको उस वीडियो को दुबारा add करना है, add करन तो यहाँ पे आपने दो कोई फोटो ले लेता हूं, ठीक है, एक यह वाली फोटो सही लेकरी है, एक दूसरी फोटो ले लेता हूं, यहाँ पे मैंने दो फोटो सेलेक्ट कर लिया है, उसके बाद से देखो, नीची आपको audio वाले option पे जाना है, जैसा कि मैंने पहले ही बत उसके बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको effect वाले option पे जाना है, तो कैसे जाओगे, इस पे जाओ, क्लिक करो, वीडियो एक बेट पर जाओ, इसमें आपको opening and closing में जाना है, और यहाँ पे आपको कोई भी एक blur वाला effect सेलेक्ट कर देना है, ठीक है, यहाँ पे आ देखता हूँ कोई साइक अच्छा, वैसे मेरा net पहले slow है, उसमें जैसे यहाँ पे यह animation दिखवी नहीं रहा है, थोड़ा चाम वेट कर लेता है, यहाँ पे और उसके बाद से जैसे यह apply होगा, आप देख लेना, तो यहाँ पे देखो यह animation apply होगा, यहाँ पे देखो,